लेक्चर को शुरू करते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रियोडी क्लासिफिकेशन आफ एलिमेंट होता क्या है और इसकी जरूत क्यों पड़ी तो बहुत ही सिंपल शब्दों में समझेगा तत्वों के अध्यन को सरल बनाने के लिए जो एलिमेंट होते हैं उनके स्टडी को सरल बनाने के लिए एक समान गुण वाले एक समान प्रॉपर्टी वाले तत्वों को एक साथ रखो और अलग-अलग प्रॉपर्टी वाले तत्वों को अलग-अलग रखने की विवस्था जो बनाई जाती हैं उसी को क्या कहा जाता है, periodic classification of element कहा जाता है समझ में आया आपको, जितने भी element हैं, प्रत्वी पर उन सभी element को systematic manner में arrange करना ही क्या कहलाता है periodic classification of element कहलाता है तो इतियास में बहुत सारे लोगों ने तत्वों का वरगी करण करा classification किया जिसमें सबसे पहले कराता डोबे राइनर ने डोबे राइनर ने अपना त्रिक सिद्धान दिया, उसमें काफी कमिया निकली उसके चलते वो successful नहीं हो पाया उसके बाद ने न्यू लेंड आये, न्यू लेंड ने तत्वों का अस्टक नियम दिया फिर आगे चलकर मैंडलिफ आये, मैंडलिफ ने आवर्थ सानी प्रजेंट करी पर मैंडलिफ की आवर्थ सानी जो थी, periodic table जो थी, उसमें भी बहुत सारी कमिया थी इस वज़े से वो भी successful नहीं हो पाई और उसके बाद सबसे last में फिर मौसले ने आदूनीक आवर्थ सानी जिसे बोला जाता है modern periodic table को present करा और वो successful रही, उस periodic table में अच्छे से तत्वों का वर्गी करन किया गया और हम आज जो पढ़ते हैं, वो modern periodic table के अनुसार ही पढ़ते हैं और उसी से एक्जाम में questions पूछे जाते हैं clear? तो चलिए friends, एक एक करके हम सभी के अच्छे से study करते हैं और सारे important points डिसकस करते हैं जो एक्जाम में पूछे जा सकते हैं तो देखिए friends, सबसे पहले हम discuss करते हैं डोबे राइनर का trick सिद्दान्थ डोबे राइनर एक जर्मन विज्ञानिक थे डोबे राइनर ने तत्वो मतलब element को तीन-तीन के सम्मूव में रखा इन सम्मूव को क्या कहा गया? त्रिक कहा गया इसी लिए ये सिद्दान क्या के लाया? त्रिक सिद्दान के लाया त्रिक सिद्दान किसे संबंदीते हैं, डोबेराइनर से संबंदीते हैं, डोबेराइनर ने समु में तीन तत्व को इस तरीके से रखा कि बीच वाले तत्व का atomic mass मतलब परमानू दरौमान जो है, वो पहले और आखरी मतलब पहले और तिसरे तत्व के atomic mass के ओसत के लगभग बराबर हो जैसे कि आप example देख सकते हैं लीथियम, sodium और potassium इनको एक ग्रूप में रखा गया लीथियम और potassium का देखिए जो atomic mass का average हैं वो sodium के atomic mass के लगभग बराबर आता हैं तो इस तरीके से डोबे राइनर ने अपना trick सिद्दान्त दिया पर इस सिद्दान्त की भी बहुत सा उसके बाद में कोन आए देखे फ्रेंट्स, Newland आए, Newland ने क्या करा अपना अस्टक नियम दिया, Newland ने ग्याद तत्वों को उनके परमानु द्रवमान के atomic mass के बढ़ते क्रम में classified किया, Newland के समय में ग्याद तत्वों के संक्या कितनी थी, 56 थी, ध्यान रखेगा, Newland ने कहा आता कि तत्वों की जो टोटल संक्या हैं वो कितनी थी, 56 थी, Newland ने क्लासिफिकेशन में सबसे कम परमानु भार वाले तत्व हाइट्रोजन से शुरू करा और थियोरियम तक इसको समाप्त करा, क्लासिफिकेशन में उन्हों ने देखा कि हर एक तत्व अपने से आठवे त तत्वों से गुन धर्म मतलब प्रॉपटी में समानता रखता हैं जैसा कि आप देख सकते हैं एंग्जामपल लीथियम के बाद देखीए आठवे स्थान पर को ना आता हैं, नीजियम से आठवे स्थान पर सोडियम, तो लीथियम और सोडियम दोनों के प्रॉपटी जो है गुण धर्म है वो लगबग क्या रखते हैं समानता रखते हैं ठीक है तो इस तरीके से Newland ने क्या करा तत्वों का वर्गी करन करा पर Newland के अस्टक नियम की भी बहुत सारी कम्या निकल कर आई Newland का अस्टक नियम केवल केलशियम तक ही लागो होता है इसके बाद में यह नियम फेल हो जाता है नियूलेंड ने कलपना कीती की प्रकृती में सिर्फ और सिर्फ 56 ही तत्व हैं 56 ही एलिमेंट है पर बाद में कई नई तत्वों की खोज हो गई इस तरीके से नियूलेंड ने जो तत्वों का वर्गी करण कराता वो भी क्या हो गया फेल हो गया सक्सेस्फुल नहीं हो पाया फिर आगे चलकर अगले विग्यानिक कोन आए मेंडलीफ आए मेंडलीफ ने तत्व का वर्गी करण किस थरीके से करा उन्होंने एक periodic table प्रस्तूत करी जिसे क्या कहा गया मेंडलीफ periodic table कहा गया मेंडलीफ एक रशन विग्यानिक थे तत्व के वर्गी करण classification में मेंडलीफ का बहुत important योगदान रहा है एक important चीज़ ध्यान रखेगा मेंडलीफ ने ही सबसे पहले आवर्तसानी मतलब periodic table को प्रस्तूत कराता ध्यान रखेगा सबसे पहले निर्मान किस ने कराता मेंडलीफ ने कराता मेंडलीफ ने ही तत्व को उनके गुंधर्म मतलब property के अनुसार systematic तरीके से वर्गिगत किया मेंडलीफ ने hydrogen से शुरू कर तत्व को उनके परमानु द्रवमान ध्यान रखेगा very very important point बता रहा हूं आपको में परमानु द्रवमान atomic mass के बढ़ते क्रम में एक table में arrange करा है मेंडलीफ ने परमानु द्रवमान मतलब atomic mass पर focus करा है clear मेंडलीफ ने आवर्थ सानी को group मतलब work pre-ed मतलब आवर्थ में divide किया मेंडलीफ के आवर्थ सानी में 9 वर्थ थे और 7 आवर्थ मतलब pre-ed थे clear मेंडलीफ ने उस समय तक सभी ग्यात तत्वों को शामिल करने के साथ साथ कुछ अग्यात तत्व जिनकी खोज नहीं हुई थी उनके लिए अपनी टेबल में रिक्तिस्तान भी छोड़ दिया था पर मेंडलीफ ने जो तत्वों का वर्गी करन करा इसकी भी बहुत सारी कम्या निकल कराई जिसे समान गुण वाले तत्वों को अलग लग रखा गया ज्यादा एटोमिक मास वाले तत्वों को कम एटोमिक मास वाले तत्वों से पहले रखा गया जिसे आयोडीन को टेलियूरियम के बाद रखना आयोडीन का वेट कितना था 126.92 टेलूरियम का वेट कितना था 127.61 तो आयोडिन को टेलूरियम के बाद रखा गया ये भी एक कमी निकल कर आई तो ऐसे बहुत सारी कमिया निकल कर आई तो मेंडलिफ का जो था तत्वो का वर्गी करन करने का तरीका वो भी क्या हो गया? फेल हो गया इसके बाद आगे चल कर 1913 में हेंडरी मोसले आये उन्होंने एलिमेंट के एक नए गून की खोज करी एटोमिक नंबर परमानु संख्याजी से कहा जाता है तत्वो को बढ़ते हुए परमानु भार की बजाए मोसले ने तत्वो को बढ़ते हुए परमानु क्रमां के अनुसार वर्गी करत करा मैंडलिफ ने क्या करा था ध्यान रखेगा तत्वो को बढ़ते हुए परमानु भार मतलब दर्वमान एटोमिक मास के बढ़ते क्रम में उनको अरेंज करा जबकि मोसले ने बढ़ते हुए atomic number के अनुसार वर्गी गरत करा है ठीक है very very important point है ये अब देखिए friends modern periodic table के सभी important point discuss करने से पहले हमें तीन चीजों का आना बहुत ही ज़रूरी है एक atomic number क्या होता है atomic mass क्या होता है और किसी भी परमानू तत्तों का shell structure जो कि मैं आपको बता चुका हूँ आगे वो किस तरीके से बनाया जाता है ये आपको आना ज़रूरी है तो आपका समझना बहुत ही easy हो जाएगा तो चलिए हम इन तीनों term को अच्छे से समझ लेते हैं atomic number की बात करते हैं तो atomic number क्या होता है किसी भी तत्व मतलब element के परमानू के नाभिक में nucleus में उपस्थित protonों की संक्या क्या क्यलाती है उसका atomic number खेलाती है बहुत ही simple जितने उस तत्व के परमानू के नाभिक में protonों की संक्या है वही उस तत्व का क्या क्यलाता है atomic number क्यलाता है बहुत ही simple तो अगर मैं आपको बोलू कि atomic number बढ़ रहा है तो nucleus में protonों की संक्या भी बढ़ रही होगी बिल्कुल सही बात है तो आपको ये चीज़ समझ में आई अब देखिए मैं आपको बता चुका हूँ पहले कि proton पे कौन सा चार्ज होता है positive चार्ज होता है electron पे कौन सा चार्ज होता है negative चार्ज होता है तो atomic number आपको अच्छे समझ में आया अब हम समझते है atomic mass क्या होता है देखिए atomic mass निकालने का तरीका बहुत ही simple है atomic number को just आप दुगना कर दो तो लगबग लगबग उस तत्व का atomic mass निकल करा जाता है समझ में आया आपको atomic number को दुगना कर दो तो उसका atomic mass निकल करा जाता है लगबग लगबग atomic mass निकल करा जाता है ठीक है friends तो atomic number और atomic mass निकालना आपको अच्छे से आ गिया अब हम तीसरी term को discuss करते हैं जो कि है shell structure किसी परमानू तत्व का shell structure के से बनाया जाता है तो ये भी मैं आपको देखिए carbon वाला lecture जो हमने discuss करा था उसमें मैं आपको अच्छे से बता चुका हूँ कि किसी भी तत्व के shell में electron को के से arrange करा जाता है हमने क्या पढ़ाता कि 4 shell होती है K, L, M और N K shell में 2 electron आते है L shell में 8 electron आते है maximum, M shell में 18 electron आ सकते है maximum और N shell में 32 electron maximum रखे जा सकते है चलिएक example से हम इसको समझते है हम समझते हैं carbon का shell structure, देखिए carbon का atomic number कितना होता है, 6 होता है मतलब इसमें protonों की संक्या कितनी होगी, nucleus में 6 होगी और electron की संक्या भी कितनी होगी, 6 होगी हमको 6 electronों को arrange करना है, तो carbon की पहली जो first shell आई, K shell उसमें कितने electron आ गए, 2 electron आ गए इसके बाद देखिए second shell आई इसमें कितने maximum electron रखे जा सकते हैं 8 electron maximum रखे जा सकते हैं पर बचे हुए कितने electron है, भी 4 electron तो second shell में कितने electron आ गए, 4 आ गए तो carbon stable condition में है क्या नहीं है, अगर इसका बाहर का octane complete हो जाता outer shell में, अगर 8 electron complete हो जाते, तो carbon जो था वो stable condition में आ जाता, ठीके इसलिए हमने पढ़ाता कि carbon क्या करता है stable होने के लिए covalent bond बनाता है यह हम carbon वारे lecture में discuss कर चुके है, तो यह आपको shell structure समझ में आया होगा, ठीके तो किसी भी तत्व का, परमानू का आप shell structure बना सकते हैं यहां से मैं समझ सकता हूँ, ठीके चलिए, अब आगे हम important point discuss करते हैं modern periodic table के, देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं कि modern periodic table आपको दिख रही होगी इस modern periodic table में 18 vertical column है जिसे क्या कहा जाता है, group कहा जाता है वर्ग कहा जाता है, और 7 horizontal row है, जिने क्या कहा जाता है आवर्थ कहा जाता है, या फिर preate कहा जाता है, ओके और देखिए फ्रेंड्स, पर्मानु संक्या atomic number 58 से 71 तक के element को, जिने lengthenite कहा जाता है, और पर्मानु संक्या 90 से लेकर 103 तक के element को, जिने actinite कहा जाता है, आवर्थ सानी के नीचे दो अलग-अलग पंक्तियों में रखा गया है, ये भी आप याद रखिएगा, आपका ये topic अच्छे से cover हो जाएगा, अब इसमें देखिए hydrogen की पर्मानु संक्या atomic number सबसे कम है, इसलिए hydrogen को पहले इस्तान पर रखा गया है clear, आजकल exam में बहुत अच्छे-च्छे questions बन रहे हैं जैसे कि पहले आवर्थ में पहले प्रियर्ड में कितने तत्वों को रखा गया हैं, दूसरे आवर्थ में कितने तत्वों को रखा गया हैं, तिसरे प्रियर्ड में कितने तत्वों को रखा गया हैं, ये exam में question बन जाते हैं तो चलिए हम देख लेते हैं कि किस आवर्त में कितने तत्व होते हैं पहले आवर्त में कितने तत्व होते हैं एलिमेंट होते हैं 2 होते हैं दूसरे आवर्त में 8 तीसरे आवर्त में भी 8 होते हैं चोथे आवर्त में कितने होते हैं 18 तत्व होते हैं अब देखे फ्रेंड्स periodic table में आप देख पारे होंगे छटे आवर्थ में लेंधे नम के बाद देखिए 58 से लेकर 71 तक के तत्वों को आवर्थ साने के नीचे रखा गया है तो इसको लेकर confuse मत होईएगा छटे आवर्थ में कितने आते हैं 32 तत्वा आते हैं और आखरी जो बचा हुआ हमारा सात्वा आवर्थ हैं उसके अंदर 6 बचे हुए तत्वा आते हैं तो ये जितने भी मैंने आपको बता हैं ये आपको ध्यान होना चाहिए इसका code आप ध्या देना होगा अब आगे देखिए इस पूरी periodic table में आपको सिर्फ 5 ग्रूप 5 वर्गों को दिमाग में रखना है कौन-कौन से 5 ग्रूप मैं आपको बता देता हूं ग्रूप नमबर पहला इस ग्रूप के तत्वों को अलकली मेटल मतलब शारी धातु का जाता हैं कौन-कौन अलकली मेटल होगा यह हमको देख के समझ में आ रहा है ठीक है फ्रेंट्स इसके बाद जो आपको ध्यान रखना है सेकेंड ग्रूप जिसे क्या बोला जाता है अलकलाइन अर्थ मेटल का जाता है शारी यह म्रदा धातु इसके बाद आपको देखिए कौन सा ग्रूप अल्क के गए हैं इसके बाद आता है इंपोर्टेंट ग्रूप नमबर सेवंटीन जिने क्या का जाता हैं हेलो जैंस का जाता हैं इस grup में आने वाले तत्व सबसे जादा क्रियाशी लोते हैं क्यों क्रियाशी लोते हैं देखिए फ्लोरीन का जब आप स्ट्रूचर तो इसके outer shell में कितने electron आते हैं? साथ electron आते हैं और outer shell में देखिए second जो shell है इसमें कितने electron इसको चाहिए है? 8 electron चाहिए stable होने के लिए तो एक electron की कमी हो रही है इसको तो ये चाहता है कि मुझे एक electron कहीं से फटाफट मिल जाए इसलिए fluorine जो होता है वो क्या होता है? सबसे ज़्यादा क्रियाशिल होता है chlorine भी होता है, bromine भी होता है पर इन सभी में सबसे ज़्यादा क्रियाशिल जो होता है वो कौन होता है? fluorine होता है तो इस चीज़ को भी ध्यान रखेगा तो group नमबर 17 के तत्वों क्या का गया है? हेलो जन्स का गया है एक और ची ध्यान रखेगा कि इस ग्रूप के सभी तत्व जो होते हैं वो नमक बनाने में उपियोग किये जाते हैं इसके बाद देखिए अगला वर्ग अगला ग्रूप कौन सा दिमाग में रखना आपको ग्रूप नमबर 18 ये प्रियोडिक टेबल का सबसे लास्ट का ग्रूप है इसे शुन्य समू भी कहा जाता है इस ग्रूप में नोबल गेसों को इस्थान दिया गया है हिलियम, नियोन, ओर्गन, क्रिप्टोन ये सारे जो गेसेस हैं वो इसी ग्रूप में रखी गई हैं इस ग्रूप में आने वाले तत्वो सबसे कम क्रियाशिल होते हैं क्यों? क्योंकि ये स्टेबल कंडिशन में होते हैं इन तत्वो को ना तो इलेक्ट्रोन लेने की जरूद होती है और ना देने की जरूद होती है उन्हें भी हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं अभी तक कुल ग्याद तत्वों की बात करते हैं तो कुल ग्याद तत्वों की संक्या कितनी हैं दोस्तों 118 ध्यान रखेगा 118 अभी तक कुल ग्याद तत्वों की संक्या हैं जिनने periodic table में प्रस्तूत किया गया हैं इसमें 98 जो तत्व हैं, एलिमेंट हैं, वो प्रकृती में naturally available हैं, पर 20 तत्वों ऐसे हैं, जिनने artificial मतलब करतीम रूप से तयार किया जता हैं, man-made द्वारा बनाए गए हैं, 118 तत्वों में 91 मेटल हैं, और 27 जो हैं वो नॉन मेटल हैं, clear, तो यह तो हमने discuss करा कि अभी तक कुल कितने तत्व हैं, अब आगे देखिए, प्रत्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाये जाने वाले तत्व की बात करते हैं, तो वो कौन सा तत्व हैं, कौन सा element हैं, वो है oxygen, ध्यान रखेगा यहां पर मैं focus कर रहा हूं element पर, पर अगर म अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व oxygen, सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाली धातू तत्व, metal कौन सी हैं, aluminium में, पूरी आवर सानी में सबसे हलका तत्व कौन सा हैं, hydrogen है, और वेसी बात है, atomic number इसका 1 है, हम देख सकते हैं, तो इसका atomic mass भी जो है, वो सबसे कम हो सबसे भारी तत्व बात करते हैं, पूरी periodic table में, तो वो कौन सा हैं, दोस्तो, un-anoptium है, un-anoptium जो है, वो एक man-made द्वारा बनाया गया है, प्रकृती में naturally available नहीं होता हैं ये, पर अगर naturally अगर पूछा जाए आपसे, तो ध्यान रखेगा uranium जो होता हैं, सबसे heavy तत्व कौन द्वारा बनाया गया, पर अगर specify करके exam में पूछ ले कि naturally सबसे भारी तत्व कौन सा हैं, तो कौन सा है, uranium है, सबसे भारी धातू की बात करें, metal की बात करें, तो कौन सी हैं, दोस्तो, un-anoptium है, एक और चीज़ ध्यान दीजेगा, सबसे ज़्यादा high density किस तत्व की होती है osmium की होती है, तो ये दोनों चीज़ आपको ध्यान रखना है, अब अगर ऐसा exam में question पुछ ले, कि ऐसी धातू जो द्रव अवस्ता में पाई जाती हैं, तो वो कौन सी हैं, पारा हैं, और ऐसी अधातू, ऐसी non-metal, जो द्रव अवस्ता में पाई जाती हैं, वो कौन सी हैं bromium, तो ये दोनों चीज़ भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है friends, तो ये हमने periodic table के कुछ important points discuss करें, अब देखें दोस्तों last में हम discuss करते हैं periodic properties के बारे में, ये थोड़ा सा advanced level है, बट exam में आजकल क्या है level बढ़ा के question पूछे जा रहे हैं, तो इसका हमको idea होना चाहिए, periodic properties की बात करते हैं, तो उसमें हम दो चीज़े discuss करेंगे, एक discuss करेंगे atomic size के बारे में, और दूसरा हम discuss करेंगे electronegativity के बारे में, इसे विद्यूद रिनात्मकता कहा जाता हैं, तो ये दोनों properties हमको discuss करना बहुत जरूरी है, तो सबसे पहले हम discuss करते हैं atomic size के बारे में, तो periodic table में जब भी हम top to bottom जाते हैं, उपर से नीचे जाते हैं, तत्वों की size जो होती हैं, element की size जो होती हैं, वो क्या होती हैं, increase होती हैं, जैसा कि आप पहला देखिए, group देखिए, उसमें hydrogen, lithium, sodium, potassium, ये पहले group के तत्व हैं, अब हम उपर से नीचे आ रहे हैं, तो सभी के shell structure के, lithium के देखिए, एक shell increase हो गया, sodium की size देखिए, यहाँ पर 3 shell आ गई, potassium में देखिए, यहाँ पर 4 shell आ गई, तो shell increase हो रही है, मतलब size भी increase हो रही है, clear, तो ये तो समझ में आ गया कि top to bottom आने पर आवर्ट सांडी में, तत्वों की size जो है, वो क्या होती हैं, increase होती हैं, चलि दूसरा आवर्थ आपको दिख रहा होगा, दूसरा pre-ed आपको दिख रहा होगा, इसमें देखिए, सबसे पहला lithium, beryllium, फिर boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, यह आ गए हमारे दूसरे आवर्थ के तत्व, ठीक है, left to right में, अब इन सब के shell structure आप देख रहे होगे, सभी element में, shell जो है, वो ब peryllium में देखिए, यहाँ पर atomic number 4 हैं, तो nucleus में protonوں की संक्या क्या होगी, 4 होगी, clear, यहाँ पर nucleus में protonوں की संक्या बढ़ गई, ऐसे जैसे जैसे आगे जाएंगी हम, atomic number बढ़ने की वज़े से nucleus में, उसके नाभीक में protonوں की संक्या क्या हो रही है, increase हो रही है, positive charge increase हो रहा है, त तो जो उसके आजपास electron है, उसको क्या करेगा, वो खीचेगा, pull करेगा, size क्या होगी, कम हो जाएगी, तो इसी लिए periodic table में left to right जाने पर तत्वो की size जो होती है, वो कम हो जाती है, जितना ज़्यादा नाभिक में nucleus में positive charge होगा, उतना ज़्यादा नाभिक जो है, वो electron को खीचेगा, और खीचेगा, तो size कम हो जाएगी, तो हमको clear समझ में आ रहा है, कि left to right जाने पर तत्वो की size जो होती है, वो क्या होती है, friends, कम हो जाती है, तो आपको atomic size समझ में आ गया, तो अगर atomic size से question पूछते हैं exam में, तो आप बिल्कुल easily बना पाएंगे, तेकि second property आती है हमारी electro negativity, electro negativity होता क्या है, विध्यूत रिनात्मक्ता होती क्या है, ये हमको समझना जरूरी है, तो किसी तत्व परमानू द्वारा, electron लेने की या बोल सकते हैं, ग्रहन करने की tendency, क्या कहलाती हैं, उसकी electro negativity कहलाती हैं, clear, अब आवर सांडी में periodic table में, left to right जाने पर, electro negativity बढ़ती हैं, कैसे वो हम आगे समझेंगे, और उपर से नीचे जाने पर, top to bottom जाने पर, electro negativity घटती हैं, size के just opposite होता है ये, electro negativity, size बढ़री है, तो electro negativity घटेगी, size घटरी है, तो electro negativity बढ़ेगी, दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, inverse होते हैं, ये आपको clear हुआ, अब देखिए, एक example से हम समझते हैं, पहला वर्ग आप देख रहे होंगे, इस पहले वर्ग का तत्व है lithium, जिसका atomic number क्या है, तीन है, इसमें electron के संख्या कितनी होगी, तीन होगी, तो देखिए, इसका shell structure, इसके पहले वाले shell में, दो electron आ गए, outer shell में कितने electron आ गए, एक electron आ गया, अब lithium को stable होने के लिए, कितने electron required हैं, 7 electron और required हैं, क्योंकि इसके outer shell में देखिए, 7 electron और आ सकते हैं, तब ही lithium जो होगा, वो stable condition में आएगा, तो electron लेने की tendency, lithium की जो है, वो कितनी है, कम है, क्योंकि इसको 7 electron चाहिए, तब जाके stable होगा, अब अगला तत्व देखिए, ग्रूप का हमने लिया, fluorine, जिसका atomic number क्या होता है, 9 होता है, इसमें electron कितने होंगे, 9 होंगे, तो देखिए, इसका shell structure, इसमें, पहले वाले shell में, 2 electron आ गए, outer shell में, कितने electron आ गए, बचे हुए 7 electron, एक electron यहाँ पर, fluorine को कम लग रहा है, outer shell में, एक electron और आ जाएगा, तो इसका outer shell जो होगा, वो complete हो जाएगा, तो fluorine चाहता है, कि एक electron मुझे मिल जाए, और हमने देखिए, उपर समझा है, lithium जो है, उसको कितने electron चाहिए, 7 electron चाहिए, और fluorine को, सिर्फ एक electron चाहिए, तो electron लेने की तड़ब, सबसे आदा किसको है, fluorine को है, तो electron negativity सबसे आदा किसकी होगी, fluorine की सबसे आदा होगी, तो आपको ये चीज़ किलियर हुई, तो आवर्त में, left to right जाने पर, electron negativity बढ़ रही है, ये चीज़ समझ में आ गई आपको, और उपर से नीचे आने पर, electron negativity घट रही है, तो I hope दोस्तों आपको, ये electron negativity वाला concept समझ में आया होगा, electron लेने की tendency जिसकी सबसे ज़्यादा होगी, वो उतना electron negative होता है, पूरी आवर्त सानी में ध्यान रखेगा, periodic table में, सबसे ज़्यादा electron negative कौन सा element होता है, fluorine होता है, very very important question है, exam में पूछा आ सकता है, इस चीज़ को ध्यान रखेगा, तो friends, ये हमने समझा, दोनों property को अच्छे से discuss कर लिया, अब देकि friend, last में हम ये discuss कर लेते हैं, हो सकता हैं कि exam में आपको सीधे definition ही पूछ ले, ठीक है, कि ये definition किस ने दिये, तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए जस्ट एक बार आप इसको read कर लीजिए, कि manlip का आवर्तिनियम क्या कहता है, तत्वो के रायसाइनिक और भोतिक गुन, उनके पर्माणू संख्या के आवर्ति फलन होती है, atomic number के आवर्ति फलन होती है, clear, तो बस आपको ये definition एक बार सुनना है, इसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूत नहीं है, ठीक है friends, तो यहाँ पर देखिए हमारा ये theory section complete होता है, अच्छे से हमने सारे important point cover करें है, एक्जाम में question आपको यहीं से देखने को मिलना है, तो friends, चलिए बारी है, टेस्ट लगाने की और analysis करने की ज़रूत हैं, कि आपने इस topic को कितने अच्छे से समझाएं, तो चलिए टेस्ट की ओर चलते हैं, तो देखिए friends, पहला question है, तत्व का सबसे पहले वर्गी करन किस ने किया था, सबसे पहले वर्गी करन किस ने करा था, डॉबे राइनर ने करा था, तत्व के वर्गी करन से सम्मंदित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किस ने किया था, त्रिक का नियम किस ने दिया था, ट्रायट रूल किस ने दिया था, डॉबे राइनर ने दिया था तत्वों के वर्गी करण से सम्मंदित अस्टक नियम, लो अफ ऑक्टेव का पतिपादन किस ने किया था किस ने करा था? Newland ने करा था अस्टक नियम Newland ने दिया था चलिए अगला कुशन लेते हैं किस विज्ञानिक ने सरपथम आवर्थ सानी का निर्मान किया? सबसे पहले आवर्थ सानी का निर्मान किस ने करा था? Mandlif ने करा था उसके बाद में मौसले ने उसमें थोड़ा सा मौडिफिकेशन करा था सबसे पहले आवर्थ सानी का निर्मान Mandlif ने करा था आदूनिक आवर्थ नियम Modern Periodic Log का प्रतिपादन किस ने किया था? आदूनिक आवर्थ नियम किस ने दिया? मौसले ने दिया तो D answer मैंडलिफ की आवर्थ सानी में तत्वों के वर्गी करण का आधार है देखिए मैंडलिफ की आवर्थ सानी जो है वो बढ़ते हुए परमानु दर्वमान से संबन दीते हैं तो यहाँ पर A answer सही होगा मौसले की जो आवर्थ सानी है वो बढ़ते हुए परमानु क्रमाक एटोमिक नंबर से संबन दीते हैं यहाँ पर मैंडलिफ पुछा है तो परमानु दर्वमान सही है आवर्थ सानी में वर्गों की कूल संक्या कितनी है कितने ग्रूप से टोटल अठारा ग्रूप है हादुनिक आवर्थ सानी मौडरन प्रियोडिक टेबल में आवर्थों की कूल संक्या कितनी है प्रियेट कूल कितने है साथ आवर्थें टोटल और किस आवर्थ में कितने एलिमेंट है यह भी मैं आपको बता चुका हूँ दो, आठ, आठ, अठारा, अठारा और बतीस और लास्ट में शेश तत्व टोटल आ गए ठीक है तो यह आगए हमारा पहला आवर्थ, दूसरा आवर्थ, तीसरा आवर्थ, चोथा, पांचवा, छटा और यह साथवा तो अगर आपसे पूछे कि पांचवे आवर्थ में कितने तत्व रखे गए हैं, तो कितने होते हैं, अठारा तत्व, ठीक है, तो यह एक्जाम में कोश्चन्स काफी बन रहे हैं, इन चीजों को ध्यान रखेगा आधुनिक आवर्थ साणी में तत्वों को वेवस्थित किया गया हैं, आधुनिक आवर्थ साणी में बढ़ते हुए परमानु संख्या में, डी आंसर इसका बिल्कुल सही होगा नेक्स्ट कोशन लेते हैं, किस वर्ग के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता हैं, किस वर्ग के ग्यारवे वर्ग के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता हैं, शुनिसम्मू में रखे गए तत्वों किस नाम से जाने जाते हैं, किस नाम से जाने जाते हैं, हैलोजन, शारी धातु हैं शारी मर्दा धातु हैं ये तीनों तो बिल्कुल गलत निश्क्री तत्व बिल्कुल अक्री तत्व इन्हें कहा जाता है इनर्ट गेस जिनें इंग्लिश में बोला जाता है शुनि सम्मू में रखा गया उन सभी को तो D आंसर यहां पर सही होगा सबसे भारी धातु हैं सबसे भारी धातु देखिए सबसे भारी मेटल के बारे में पुछाएं कौन से होती हैं ओस्मियम होती हैं सबसे हाइस डेंसिटी किसकी होती हैं ओस्मियम की होती हैं क्लियर चलिए अगला कोशन देखते हैं सबसे हलकी धातु हैं सबसे हलकी धातु कौन सी होती है मेटल कौन सी होती है लीथियम होती है सबसे हलका तत्व कौन सा होता है सबसे हलका तत्व होता है हाइट्रोजन निम्न में से कौन सा तत्व सरवादिक विद्यू दिनात्मक इलेक्ट्रो नेगेटिव हैं सबसे आदा इलेक्ट्रो नेगेटिव कौन सा होता है फ्लोरिन होता है ठीक है यह हम पूरा समझ चुके हैं अच्छे से बी आंसर बिल्कुल सही होगा प्रत्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाली धातू तत्व हैं का अंतिम सदस्य होता है तो फ्रेंड्स प्रियोडिक टेबल का आखरी वर्ग सबसे लास्ट ग्रूप कौन सा होता है अक्रिय गेसो का निश्क्रिय गेसो का होता है तो निश्क्रिय गेसो का सदस्य आता है सबसे आक्रिय में आवर्त में ठीक है, preate का सबसे अंतिम सदस्य कोन होगा? निश्क्री गेस होगा. तो यहाँ पर देखिए, C answer, एक निश्क्री गेस होता है अंतिम सदस्य. बिल्कुल सही answer होगा. देखिए, next question है, प्रत्यक आवर्त का पहला सदस्य होता है, शार धातू होती है अलकलाई मेटल होती है A answer आवर सानी के दूसरे आवर्त में तत्वो की संक्या कितनी होती है कितनी होती है मैंने आपको बताया था 2, 8, 8, 18, 18, 32 और बचे हुए तो दूसरे आवर्त में कितने आते हैं 8 आते हैं B answer सही होगा आदूनिक आवर्त सानी के 5 आवर्त में कितने तत्वो हैं 5 आवर्त में कितने होते हैं 18 तत्वो होते हैं मतलब C answer सही होगा Next question लेते हैं आदूनिक आवर्त सानी Modern periodic law के 17 वर्ग को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है Hello Gens कहा जाता है तो friends देखिए यहाँ पर हमारा test complete होता है I hope आपने analysis करा होगा कि इस topic को आपने कितने अच्छे से समझाए तो friends questions देखिए गुमा फिरा के पूछ सकते हैं जितना मैंने आपको बताया अगर आप उतना cover करते हैं तो exam में definitely आप questions को solve कर पाएंगे तो friends I hope आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर friends पसंद आया है तो please वीडियो को like करिए अपने friends के साथ में share करिए और comment करके ज़रूर बताये कि वीडियो कैसा लगा अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं करा हैं तो subscribe भी कर लिजिए क्योंकि इस तरीके के important वीडियो जब भी में upload करूँगा आपको उसका benefit मिलता रहेगा तो friends मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिन जय भारत